Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. तो डियर फ्रेंड, आज हम फिलॉसफी के कुछ वन लाइनर क्वेश्चंस, कुछ अहम पॉइंट्स, बहुत ही बेहतरीन पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। तो आप क्लास में लास्ट तक बने रहेंगे तो ये छोटी-छोटी जानकारी बहुत ही अहम और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे जो आपको, अ, एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेंगे चीज़ों को समझने में और क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। ठीक है, तो बहुत ही अहम और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, तो चलिए इनको डिस्कस करते हैं और उसके बाद जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें हम लोग ढेर सारे Objective टाइप क्वेश्चंस कर लेंगे। देखिए, सबसे पहला पॉइंट हमारे सामने है शिक्षा। शिक्षा शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? तो शिक्षा शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के दो शब्दों से मानी जाती है। संस्कृत के दो शब्द हैं जिनसे संस्क-, जिस, जिससे शिक्षा की उत्पत्ति मानी जाती है। कौन-कौन से वो शब्द हैं? एक तो है हमारा शिक्ष धातु और दूसरा है साक्ष्य धातु। शिक्ष और साक्ष्य से मिलकर के हमारा शिक्षा बनता है। ठीक है, संस्कृत के दो शब्द शिक्ष धातु और साक्ष्य धातु से मिलकर के क्या बनता है? शिक्षा बनता है। शिक्षा का अर्थ है सीखना। क्या अर्थ होता है? सीखना अथवा ज्ञान प्राप्त करना। शिक्ष, जो ये शिक्ष है, जो पहला वर्ड ये लिखा है शिक्ष धातु, शिक्ष का अर्थ होता है सीखना अथवा ज्ञान प्राप्त करना या फिर अध्ययन करना। ओके, वहीं पर जो आपका साक्ष्य धातु है, साक्ष्य का अर्थ होता है अनुशासन में रखना। क्या है? अनुशासन में रखना या यूं कहें कि नियंत्रण में रखना या फिर निर्देश देना। ठीक है, एक तो शिक्ष धातु हो गया जिसका अर्थ हो गया सीखना, ज्ञान प्राप्त करना, अध्ययन करना। वहीं पर साक्ष्य धातु हो गया, साक्ष्य का मतलब अनुशासन में रखना, किसी चीज को कंट्रोल में रखना या फिर निर्देश देना। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। आगे बढ़ जाते हैं। अब देखिए, अंग्रेजी भाषा में शिक्षा को एजुकेशन कहते हैं, आप सभी को पता है। इस शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के निम्न शब्दों से मानी जाती है। कौन-कौन से लैटिन भाषा के वो वर्ड हैं, शब्द हैं जहां से हमारा ये एजुकेशन निकल करके आता है। पहला शब्द है हमारा एडुकेटम। एडुकेटम का मतलब होता है पढ़ाना या प्रशिक्षित करना। ठीक है, दूसरा है एडुसियर। एडुसियर का मतलब होता है आगे बढ़ाना, पथ प्रदर्शन करना, रास्ता दिखाना। और एडुकेयर का अर्थ होता है शिक्षित करना, विकसित करना अथवा अग्रसर करना। ठीक है, तो इतनी बात क्लियर हुई कि अंग्रेजी भाषा में शिक्षा को एजुकेशन कहते हैं और जो ये एजुकेशन है वो लैटिन भाषा के शब्दों से बनता है, एडुकेटम, एडुसियर और एडुकेयर से। ठीक है, इनको ध्यान रखिएगा कि किसका मतलब क्या होता है। एग्जाम में पूछ लेगा कि एडुकेटम का क्या अर्थ होता है, एडुसियर का क्या अर्थ होता है, एडुकेयर का क्या अर्थ होता है, इस तरीके से।
सर्वप्रथम बालक की शिक्षा उसके परिवार से शुरू हो जाती है और माता ही उसकी प्रथम गुरु होती है। बालक की शिक्षा कहाँ से शुरू होती है सर्वप्रथम? तो बालक की सर्वप्रथम शिक्षा उसके परिवार से शुरू होती है। बालक के का प्रथम गुरु कौन होता है? उसकी माता होती है। शिक्षा कैसी प्रक्रिया है? शिक्षा एक गतिशील प्रक्रिया है और यह निरंतर चलती रहती है, इसमें कभी भी रुकावट नहीं आती है। स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निर्माण ही शिक्षा है, ऐसा कौन कहते हैं? तो ऐसा अरस्तु कहते हैं। अरस्तु कहते हैं कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निर्माण ही शिक्षा है, ऐसा कौन कहते हैं? ऐसा अरस्तु कहते हैं। वहीं पर शिक्षा एक द्विमुखी प्रक्रिया है, यह कौन कहते हैं? ऐसा जॉन एडम्स, एडम्स कहते हैं। किसके अनुसार शिक्षा द्विमुखी प्रक्रिया है? जॉन एडम्स के अकॉर्डिंग शिक्षा जो है वह एक द्विमुखी प्रक्रिया है जिसमें शिक्षक और शिक्षार्थी को सम्मिलित किया गया था। उसके बाद शिक्षा को त्रिमुखी का रूप किसने दिया? जॉन डीवी ने। जॉन डीवी ने कहा कि शिक्षा द्विमुखी ना होकर के त्रिमुखी प्रक्रिया है। इस बात को, इन पॉइंट्स को बहुत ध्यान रखिएगा। शिक्षा को द्विमुखी किसने कहा है? जॉन एडम्स ने कहा है। त्रिमुखी किसने कहा है? जॉन डीवी ने कहा है। ठीक है, चलिए, ये जो त्रिमुखी प्रक्रिया है, त्रिमुखी में कौन-कौन आते हैं? देखिए, शिक्षा प्रक्रिया के तीन आधारभूत स्तंभ बताए गए हैं और वो यही हैं, शिक्षक, शिक्षक, बालक और पाठ्यक्रम, यानी कि शिक्षक, शिक्षार्थी और पाठ्यक्रम। यह शिक्षा प्रक्रिया के तीन आधारभूत स्तंभ हैं। यह जो जॉन डीवी ने बताया है कि शिक्षा त्रिमुखी प्रक्रिया है, उसमें इन्होंने जो है इन्हीं तीनों को इंक्लूड किया है, शिक्षक, शिक्षार्थी और सिलेबस को। आगे देखिए, अब आपका नेक्स्ट चैप्टर आता है शिक्षा के अभिकरण। चैप्टर का नाम है एजेंसीज ऑफ एजुकेशन। वहां से कुछ पॉइंट्स लिए हैं, जैसे अभिकरण या साधन। यह अंग्रेजी शब्द एजेंसी का हिंदी रूपांतरण है और एजेंसी का अर्थ होता है एजेंट का काम। ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। एजेंट से हमारा तात्पर्य उस व्यक्ति या वस्तु से होता है जो कोई कार्य करता है या उस पर प्रभाव डालता है, अभिकरण या साधन। ठीक है, यह अंग्रेजी शब्द एजेंसी का हिंदी रूपांतरण है। किसका? एजेंसी। अभिकरण को बहुत सारे स्टूडेंट्स को नहीं पता होता कि अभिकरण को इंग्लिश में क्या कहते हैं। अभिकरण को अंग्रेजी में साधन कहते हैं। ठीक है, और एजेंसी का अर्थ क्या होता है? एजेंट का काम, एजेंट का कार्य। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब देखिए औपचारिक शिक्षा क्या होती है। औपचारिक शिक्षा की बात कर लेते हैं, मैंने कई बार पढ़ा है अभी, ये फिर से डिस्कस कर लेते हैं बहुत जल्दी। विद्यालय में प्रदान की जाने वाली शिक्षा औपचारिक शिक्षा होती है, यानी कि विद्यालय में प्रदान की जाने वाली शिक्षा जो है वो औपचारिक शिक्षा है।
क्योंकि इसमें हमारा जो शिक्षा का समय और स्थान सब निश्चित होता है, पाठ्यक्रम निश्चित होता है, है ना। इस शिक्षा व्यवस्था में उद्देश्य, पाठ्यक्रम, किस उद्देश्य को लेकर के शिक्षा दी जा रही है, उसमें पाठ्यक्रम क्या रहेगा, टीचिंग मेथड्स कौन-कौन से रहेंगे, स्थान क्या रहेगा, समय क्या रहेगा आदि सब कुछ निश्चित होता है। यानी कि जो औपचारिक शिक्षा है उसमें सब कुछ निश्चित होता है, समय, स्थान, पाठ्यक्रम, विधियां, है ना, शिक्षा व्यवस्था, ये सब क्या है, निश्चित होता है औपचारिक शिक्षा में। वहीं पर जो अनौपचारिक शिक्षा है, यह शिक्षा जीवन पर्यंत चलती रहती है। भाई जब जीवन पर्यंत चलने की बात हो गई तो इसका मतलब है कि इसमें समय, स्थान वगैरह कुछ निश्चित ही नहीं होगा, है ना, वरना जीवन भर हम कहाँ विद्यालय जा पाएंगे या कहाँ एक निश्चित समय पर पहुंच पाएंगे। तो यह शिक्षा जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। इस शिक्षा में कुछ भी पूर्व नियोजित नहीं होता है। इस शिक्षा, ये तो शिक्षा जहां मिल गई, जब मिल गई तब उसको ग्रहण कर लिया। इसके अंतर्गत हमारा परिवार आ जाता है। भाई हम परिवार से भी जिंदगी भर सीखते ही रहते हैं। धर्म, समाज, समाज भी हमको सिखाता रहता है, शिक्षा देता है। राज्य हो गया, रेडियो पर आने वाला जो भी ज्ञान है या समाचार पत्रों के माध्यम से जो भी हमको शिक्षा मिलती है, खेल के मैदान से भी जो हमको शिक्षा मिलती है, दल यानी कि दल, गुट यानी कि समूह हो गया, युवक समूह आदि, ये सब इसमें आ जाते हैं। यानी कि जो अनौपचारिक शिक्षा है उसमें कुछ भी निर्धारित नहीं होता है, ना समय, ना स्थान, ना सिलेबस, ना कोई विधि, ना कोई तरीका, कुछ नहीं। औपचारिक शिक्षा में निश्चित होता है, क्योंकि भाई उसके लिए एक समय, उचित समय चाहिए, उचित स्थान चाहिए, उचित पाठ्यक्रम चाहिए। अनौपचारिक शिक्षा तो जीवन भर चलती है, तो जीवन भर में हमारा, हम परिवार, धर्म, समाज, राज्य, रेडियो, समाचार पत्र, इन सभी से सीखते हैं। विद्यालय का क्या अर्थ है, इसी में आ जाता है आपका विद्यालय का अर्थ क्या है। देखिए, स्कूल शब्द की उत्पत्ति एक ग्रीक शब्द स्खोला से हुई है। किससे हुई है? स्खोला से हुई है। इस शब्द का अर्थ है अवकाश। क्या अर्थ है? अवकाश। अवकाश यानी कि लेजर। विद्यालय का शाब्दिक अर्थ होता है विद्या का आलय, अर्थात विद्या का घर। विद्यालय का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? विद्या का आलय यानी कि विद्या का घर। विद्या का घर किसको कहा गया है? विद्यालय को कहा गया है। अर्थात वह स्थान जहां विद्या यानी कि शिक्षा की व्यवस्था की जाती है, वह हमारा क्या होता है? विद्यालय होता है। ठीक है, शब्द की उत्पत्ति ग्रीक शब्द से हुई है, स्खोला से हुई है। शब्द का अर्थ होता है अवकाश। विद्यालय का शाब्दिक अर्थ विद्या का आलय, विद्या का घर, या जहां विद्या हम प्राप्त करते हैं, जहां से शिक्षा प्राप्त करते हैं। ठीक है, वो हो गया विद्यालय। अब बात आती है कि दर्शन क्या होता है, दर्शन किसे कहते हैं। आपको पता है कि मानव एक चिंतनशील प्राणी है। मानव कैसा प्राणी है? मानव एक चिंतनशील प्राणी है और मानव जीवन एक दर्शन है। मानव जीवन ही पूरा एक क्या है? एक दर्शन है। आगे देखिए, आगे देखिए, चलिए बात कर लेते हैं आगे नेक्स्ट। संसार, संसार का प्रत्येक मनुष्य दार्शनिक है। ऐसा कहा गया है कि भाई संसार का प्रत्येक मनुष्य क्या है? एक दार्शनिक है। क्यों? क्योंकि वह जन्म से मृत्यु तक प्रकृति में घटित होने वाली सभी घटनाओं को अनुभव करता है, महसूस करता है, अपने सामने देखता है, फील करता है, है ना। इसीलिए संसार के प्रत्येक मनुष्य को दार्शनिक कहा गया है। क्यों? क्योंकि वह जन्म से मृत्यु तक जो भी कुछ इन्वायरमेंट में, प्रकृति में, नेचर में घटित हो रहा है, उन घटनाओं को वो अनुभव कर पाता है। फिर वह इन अनुभवों पर चिंतन करता है, मनन करता है और इसके बाद वह किसी न किसी निष्कर्ष पर पहुंचता है। इन, इन्हीं निष्कर्षों के आधार पर वह अपने विश्वासों, आदर्शों और धारणाओं का भी निर्माण कर पाता है। अब देखिए, यहां से आपको दर्शन का अर्थ पूरी तरीके से समझ में आएगा। दर्शन हमारी सत्य के प्रति जिज्ञासा की पूर्ति करता है। क्या सत्य है? हमारे अंदर एक हर एक चीज को जानने की इच्छा रहती है कि आखिर सच्चाई क्या है। वो जो सच्चाई जानने की जो इच्छा है, है ना, वही दर्शन है। हमारे सत्य के प्रति जिज्ञासा की पूर्ति कौन करता है? दर्शन करता है। मनुष्य के अंदर तथ्यों को जानने की जिज्ञासा, संदेह व आत्मिक अशांति रहती है। हमेशा हम लोग फैक्ट जानना चाहते हैं, सच्चाई को जानना चाहते हैं, अपने डाउट्स क्लियर करना चाहते हैं, है ना। तो ये सब हमारे अंदर क्या रहता है, इसकी एक अशांति रहती है। और जब हम जान लेते हैं तो सेटिस्फाई हो जाते हैं, संतुष्टि महसूस करते हैं। यही तो दर्शन है, और कुछ दर्शन नहीं है, बस यही दर्शन है, है ना। चीज़ों को जानना, समझना और एक गहराई तक, एक कंक्लूजन तक पहुंचना, अपने आप को सेटिस्फाई करना, यही दर्शन है। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। जो दर्शन शब्द है हमारा, दर्शन शब्द की उत्पत्ति संस्कृत भाषा के शब्द दृश्य से हुई है। दृश्य किससे? संस्कृत का शब्द है दृश्य, जिससे दर्शन शब्द की उत्पत्ति हुई है। और इसका अर्थ है जिसके द्वारा देखा जाए, जिसके द्वारा देखा जाए। दर्शन वह विज्ञान है जिसे देखकर जाना जाता है। कैसे? जिसे देख करके जाना जाता है, अपने आप को सेटिस्फाई किया जाता है, चीज़ों की गहराई तक पहुंचा जाता है, फैक्ट्स को हम जान पाते हैं। दर्शन को अंग्रेजी में फिलॉसफी कहते हैं। क्या कहते हैं? फिलॉसफी कहते हैं। फिलॉसफी हमारा दो शब्दों से मिलकर के बनता है। फिलॉस जिसको, जिसका मतलब होता है प्रेम, सोफिया जिसका मतलब होता है ज्ञान। ठीक है, फिलॉस, लव, सोफिया, विजडम। इस प्रकार फिलॉसफी का अर्थ हो गया ज्ञान से प्रेम या ज्ञान से अनुराग, है ना, ज्ञान से प्रेम।
एक लाइन कही गई है, दर्शन विज्ञानों का विज्ञान है। यह लाइन किसने कही है? तो ऐसा कॉम्टे कहते हैं कि जो दर्शन है वह विज्ञानों का भी विज्ञान है। आगे देखिए, दर्शन के अध्ययन क्षेत्र को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया है। दर्शन का जो अध्ययन क्षेत्र है इसको तीन भागों में बांटा गया है। एक तो तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा और मूल्य मीमांसा। ये तीन जो है दर्शन के क्या हैं, क्षेत्र हैं। अब इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। जो तत्व मीमांसा है इसका क्या काम है? तत्व मीमांसा के अंतर्गत सत्य की खोज की जाती है। किसकी खोज की जाती है? तत्व मीमांसा के अंतर्गत सत्य की खोज की जाती है। और वहीं पर ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत ज्ञान संबंधी समस्याओं का अध्ययन किया जाता है। ज्ञान क्या है, ज्ञान कहाँ से आया, ज्ञान मतलब हर एक चीज को जाना जाता है ज्ञान से संबंधित। तो ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत ज्ञान संबंधी जो भी समस्याएं होती हैं उनको सॉल्व किया जाता है, उनसे संबंधित समस्याओं का अध्ययन किया जाता है। और तत्व मीमांसा हो गया, ज्ञान मीमांसा हो गया। तीसरा हमारा मूल्य मीमांसा है। इसका संबंध जीवन की सत्यता से होता है, जीवन की सच्चाई से होता है। मूल मीमांसा का संबंध किससे होता है? जीवन की सच्चाई से। ये पॉइंट्स ध्यान करके लिख लो, याद कर लेना, पूछ लेगा एक नंबर में क्वेश्चन, तत्व मीमांसा के अंतर्गत किसकी खोज की जाती है? तो तत्व मीमांसा के अंतर्गत सत्य की खोज की जाती है। ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत किन बातों का अध्ययन किया जाता है? ज्ञान संबंधी समस्याओं का अध्ययन किया जाता है। मूल मीमांसा किसकी बात करता है? मूल मीमांसा जीवन की सत्यता की बात करता है, ठीक है। या मूल मीमांसा का संबंध किससे है? तो जीवन की सत्यता से है। इस प्रकार से आगे देखिए, शिक्षा और दर्शन एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। कौन कौन? शिक्षा और दर्शन। शिक्षा और दर्शन एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। दर्शन जीवन का विचारात्मक पक्ष है और शिक्षा क्रियात्मक पक्ष है। दर्शन क्या है? दर्शन जीवन का विचारात्मक पक्ष है। भाई यहाँ पे बात किसकी हो रही है? शिक्षा और दर्शन की, जिसमें जो दर्शन है वह जीवन का विचारात्मक पक्ष है और जो शिक्षा है वह क्रियात्मक पक्ष है। ठीक है, देखिए दर्शन का संबंध शिक्षा के लक्ष्यों को निर्धारित करने से है, ऐसा कौन कहते हैं? तो ऐसा जॉन डीवी कहते हैं। जो इंपॉर्टेंट लाइन है वो हमने लिख दी है। दर्शन का संबंध शिक्षा के लक्ष्यों को निर्धारित करने से है, ये लाइन किसने कही है? कथन किसके द्वारा कहा गया है? जॉन डीवी के द्वारा। अब हम पहुंचते हैं वेदों पर। देखिए पहली बात, वेदांत क्या होता है? तो वेदांत शब्द का तात्पर्य है वेद का अंत। वेद के मुख्यतः तीन भाग होते हैं। कौन कौन से? वेद के तीन भाग होते हैं। एक तो वैदिक मंत्र हो गया, दूसरा ब्राह्मण और तीसरा उपनिषद। उपनिषद जो है यह वेद का अंतिम भाग है।
किसको वेद का अंतिम भाग कहा गया है या माना गया है या कौन है? उपनिषद। उपनिषद वेद का अंतिम भाग है। चार ऑप्शन दे देगा, वेद का अंतिम भाग है, कौन है? गीता है, कोई पुस्तक है, या कुछ भी ऑप्शन में चार ऑप्शन दे देगा, तो उपनिषद आपको टिक करना है कि जो उपनिषद है वह वेद का अंतिम भाग है। वैदिक काल का अंतिम साहित्य है कौन? उपनिषद ही वैदिक काल का अंतिम साहित्य भी है। वैदिक काल का अंतिम साहित्य क्या है? तो महाभारत है, गीता है, रामायण है, बाइबिल है, उपनिषद है, उपनिषद है। ठीक है, चलिए, वेदों की संख्या चार है। वेद कितने हैं? चार हैं, आप सबको पता है। सबसे पुराना वेद ऋग्वेद माना जाता है कि जो सबसे पुराना वेद है वो ऋग्वेद है। उसके पश्चात यजुर्वेद आया, फिर सामवेद आया और अथर्ववेद का स्थान आता है। पहले, सबसे पहले किसका स्थान आता है? ऋग्वेद का, फिर यजुर्वेद का, सामवेद और अथर्ववेद। भारतीय दार्शनिक संप्रदायों को आस्तिक और नास्तिक दो वर्गों में बांटा गया है। पॉइंट टू बी नोटेड। देखिए, भारतीय सांस्कृतिक संप्रदायों को कितने भागों में बांटा गया है? भारतीय दार्शनिक संप्रदायों को दो भागों में बांटा गया है। कौन कौन से दो भाग हैं वो? एक तो आस्तिक है और दूसरा नास्तिक, दो भागों में बांटा गया है। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं। अब इसमें आस्तिक और नास्तिक में डिफरेंस देख लेते हैं। सबसे पहले है नास्तिक संप्रदाय। नास्तिक में कौन-कौन आते हैं? चार्वाक, जैन और बौद्ध। आस्तिक में न्याय, वैशेषिक, सांख्य, योग, मीमांसा और वेदांत। ठीक है, चलिए इतनी बात क्लियर हुई, आगे बढ़ जाते हैं। चार्वाक जो दर्शन है यह भौतिकवादी दर्शन है। कैसा दर्शन है? भौतिकवादी, और वेदों का खंडन करता है। कौन वेदों का खंडन करता है? चार्वाक दर्शन। इसलिए इसे नास्तिक दर्शन कहा जाता है। जो चार्वाक है यह भौतिकवादी है, वेदों का खंडन करता है, इसीलिए इसको नास्तिक दर्शन कहा गया है। ठीक है, नास्तिक दर्शन चार्वाक हो गया। इसके बाद जैन दर्शन की बात करते हैं, है ना। देखिए जैन दर्शन, इस दर्शन में शिक्षा का उद्देश्य व्यक्ति को मुक्ति की ओर प्रवृत्ति करना है। जैन दर्शन का जो उद्देश्य है शिक्षा को लेकर के वो ये है कि व्यक्ति को मुक्ति की ओर बढ़ाया जाए, मुक्ति की ओर प्रवृत्त करना है। और इसी दर्शन में सच्चे ज्ञान को सम्यक ज्ञान कहा गया है। जैन दर्शन में सच्चे ज्ञान को सम्यक ज्ञान कहा गया है। बौद्ध दर्शन, बौद्ध एक दर्शन है और एक धर्म भी है। बौद्ध एक दर्शन है और एक धर्म भी है। इसके प्रवर्तक कौन थे? इसके प्रवर्तक गौतम बुद्ध हैं। महात्मा बुद्ध ने अपने ज्ञान को चार आर्य सत्यों में दिया है। कितने? चार। चार आर्य सत्य कौन कौन हैं देखते हैं। पहली बात तो ध्यान रखिए, जो बौद्ध दर्शन है वो दर्शन भी है और एक धर्म भी है। इसके प्रवर्तक कौन थे? इसके प्रवर्तक गौतम बुद्ध हैं। इन्होंने अपने ज्ञान को चार आर्य सत्यों में दिया है। चार आर्य सत्य कौन कौन से हैं?
नंबर एक तो दुख है, दूसरा है दुख का कारण भी है। भाई अगर दुख है तो दुख है क्यों, उसका कोई रीजन भी है, और दुख का अंत भी है, एक ना एक दिन उसका अंत भी है, और दुख दूर करने का उपाय भी है। ठीक है, ये इनके चार आर्य सत्य हैं। अब देखिए, अब बात करते हैं आस्तिक जो संप्रदाय है उसकी बात कर लेते हैं। यह संप्रदाय ईश्वरवादी है। कैसा है? ईश्वरवादी है। और जो आस्तिक दर्शन है, आस्तिक दर्शन छह हैं। कौन कौन से? न्याय, वैशेषिक, सांख्य, योग, मीमांसा और वेदांत, जो हम आपको पहले ही बता चुके हैं। देखिए, बात कर लेते हैं न्याय दर्शन की। इस दर्शन के प्रतिपादक गौतम मुनि थे। न्याय दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? न्याय दर्शन के प्रतिपादक गौतम मुनि थे। न्याय दर्शन मोक्ष प्राप्ति की बात करता है। न्याय दर्शन किसकी बात करता है? मोक्ष प्राप्ति की बात करता है। मोक्ष प्राप्त करके ही संसार के दुखों से छुटकारा मिल सकता है। इस दर्शन के अनुसार आत्मा अमर है। किस दर्शन के अनुसार आत्मा अमर है? न्याय दर्शन के अनुसार आत्मा अमर है। न्याय दर्शन के अनुसार आत्मा अमर है। प्रतिपादक गौतम मुनि थे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, वैशेषिक दर्शन की बात करते हैं। इस दर्शन के प्रवर्तक महर्षि कणाद हैं। कौन है इसके प्रवर्तक? महर्षि कणाद हैं। और यह दर्शन पदार्थवादी और यथार्थवादी है। चलिए, बहुत ही अहम पॉइंट्स। फिर देखिए बात करते हैं सांख्य दर्शन की। इस दर्शन के प्रणेता कपिल मुनि माने जाते हैं। इस दर्शन के अनुसार यह ब्रह्मांड प्रकृति एवं पुरुष के योग से निर्मित है। सांख्य दर्शन के अनुसार देखिए इसके प्रणेता कौन है? कपिल मुनि। ओके, इस दर्शन के अनुसार यह जो पूरा ब्रह्मांड है वह प्रकृति और पुरुष के योग से बना हुआ है, निर्मित है। इस दर्शन को द्वैतवादी दर्शन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जो सांख्य दर्शन है इस दर्शन को द्वैतवादी दर्शन भी कहा जाता है। बात करते हैं योग दर्शन की। छह हैं ये, ठीक है। योग दर्शन देखिए, योग का शाब्दिक अर्थ होता है समाधि। योग का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? योग का शाब्दिक अर्थ होता है समाधि। इस दर्शन के प्रणेता महर्षि पतंजलि हैं। कौन है? महर्षि पतंजलि। इस दर्शन का प्रमुख ग्रंथ योग सूत्र है। क्या है? जो योग दर्शन है इसका प्रमुख ग्रंथ क्या है? योग सूत्र। योग दर्शन के अनुसार सृष्टि प्रकृति एवं पुरुष के योग संयोग से निर्मित है। योग दर्शन के अनुसार यह जो सृष्टि है वह प्रकृति और पुरुष के योग से निर्मित है। अब बात आती है मीमांसा दर्शन की। मीमांसा दर्शन में महर्षि जैमिनी का स्थान सर्वोपरि माना जाता है। किसका? महर्षि जैमिनी का स्थान किसमें? मीमांसा दर्शन में। यह दर्शन वेदों को ही प्रमाण मानता है। मीमांसा दर्शन जो है यह वेदों को ही प्रमाण मानता है। अब बात करते हैं वेदांत दर्शन की। देखिए वेदांत दर्शन, इस दर्शन को उत्तर मीमांसा दर्शन भी कहते हैं। किस दर्शन को उत्तर मीमांसा दर्शन भी कहा गया है? तो वेदांत दर्शन को उत्तर मीमांसा दर्शन भी कहा गया है। सर्वप्रथम वेदांत का प्रयोग उपनिषद के अर्थ में हुआ। सबसे पहले वेदांत का प्रयोग किसके अर्थ में हुआ? उपनिषद के अर्थ में हुआ। उपनिषद वेद के अंतिम भाग हैं। उपनिषद जो है वह वेद के अंतिम भाग हैं, इसलिए इन उनको वेदांत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वेदांत कहा जाता है। चलिए अब बात कर लेते हैं आदर्शवाद की। देखिए आदर्शवाद को देख लेते हैं। आदर्शवाद विचारधारा का विकास सुकरात, कौन? सुकरात और उसके शिष्य प्लेटो ने किया था। किसने? आदर्शवादी जो विचारधारा है इसका विकास करने वाले कौन हैं? सुकरात और सुकरात के शिष्य प्लेटो हैं, दो लोग हैं। यह विचारधारा ब्रह्मांड को ईश्वर द्वारा निर्मित मानती है। आदर्शवादी क्या मानते हैं? ब्रह्मांड को ईश्वर के द्वारा निर्मित मानती है और यह मानती है कि उस वस्तु जगत की अपेक्षा आध्यात्मिक जगत श्रेष्ठ है। जो आदर्शवादी विचारधारा है यह आध्यात्मिक जगत को श्रेष्ठ मानती है। ठीक है, यह ईश्वर को अंतिम सत्य और आत्मा को ईश्वर का अंश मानती है। ये जो पॉइंट्स हैं इनको बहुत रटके जाइएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। सो आदर्शवाद का विकास सुकरात और उसके शिष्य ने किया। यह जो विचारधारा है वह ब्रह्मांड को ईश्वर के द्वारा निर्मित मानती है, यह मानती है और जो है कि आध्यात्मिक जगत को श्रेष्ठ मानती है, ईश्वर को अंतिम सत्य और आत्मा को ईश्वर का अंश मानती है कि जो आत्मा है वह ईश्वर का ही एक अंश है, हिस्सा है। आगे बढ़ जाते हैं, अब बात करते हैं यथार्थवाद की। यह दर्शन आदर्शवाद का विरोधी है। किसका? आदर्शवाद का विरोधी है। यह स्वीकार करता है कि प्रत्येक वस्तु, प्रत्येक पदार्थ तथा प्रत्येक द्रव्य का अस्तित्व होता है। यह कहती है कि हर एक वस्तु हो, चाहे कोई चीज हो, पदार्थ हो, कोई द्रव्य हो, सबका अस्तित्व होता है, चाहे वह हमारे ज्ञान अथवा विचार में हो या ना हो। हम जिस चीज़ को जानते हैं उसका भी अस्तित्व है और जिस चीज़ को हम नहीं जानते हैं उसका भी कोई ना कोई अस्तित्व है। जिन वस्तुओं को हमें ज्ञान नहीं होता, अस्तित्व तो उनका भी होता है। ऐसा कहा गया है कि जिन जिन वस्तुओं का हमें ज्ञान नहीं होता, अस्तित्व तो उनका भी होता है। ऐसा थोड़ा कि जिन चीज़ों को हम नहीं जानते उनका कोई अस्तित्व ही नहीं है। तो यथार्थवादी मानते हैं कि हर एक चीज़ का अस्तित्व होता है, यानी कि यह जो विचारधारा है वह वस्तुत्व, वस्तु के अस्तित्व को मानती है। किसको? हर एक चीज़ के अस्तित्व को ही यथार्थ मानती है। ये विचारधारा मानती है कि व्यक्ति जो कुछ देखता है या अनुभव करता है वही ज्ञान सत्य है, यानी कि जो हमारे सामने है, जो हम देख पा रहे हैं वही सत्य है। ठीक है, बात क्लियर हुई, यथार्थवाद। अब बात करते हैं हम प्रकृतिवाद की कर लेते हैं।
देखिए, प्रकृतिवाद, यह विचारधारा केवल भौतिक ब्रह्मांड में आस्था रखती है। किसमें? केवल भौतिक ब्रह्मांड में आस्था रखती है। यह प्रकृति को सर्वोत्तम सत्ता के रूप में स्वीकार करती है कि जो प्रकृति है वही सर्वोत्तम सत्ता है। अध्यात्म को किसी भी प्रकार कोई महत्व नहीं देता। प्रकृतिवाद अध्यात्म को किसी भी प्रकार का कोई इंपॉर्टेंस नहीं देता है। प्रकृतिवाद के अनुसार प्रत्येक वस्तु प्रकृति से जन्म लेती है और फिर एक ना एक दिन उसी में विलीन हो जाती है। प्रकृतिवाद क्या मानता है कि प्रत्येक वस्तु प्रकृति से जन्म लेती है और फिर उसी में विलीन हो जाती है। अब देखिए, बात करते हैं प्रयोजनवाद की। प्रयोजनवादी वस्तुओं और क्रियाओं की व्याख्या करने के चक्कर में नहीं पड़ते हैं। वे ना आत्मा को मानते हैं ना ही परमात्मा को। जो प्रयोजनवादी विचारधारा के लोग हैं वे ना आत्मा को मानते हैं ना ही परमात्मा को मानते हैं। ठीक है, वस्तुओं और क्रियाओं की व्याख्या करने के चक्कर में भी नहीं पड़ते हैं। ये कहते हैं कि मन का दूसरा, मन का ही दूसरा नाम परमात्मा है। क्या कहते हैं कि मन का ही दूसरा नाम परमात्मा है और मन एक पदार्थजन्य क्रियाशील तत्व मात्र है। ठीक है, चलिए, तो ये बात हमारी चारों वेदों की हो गई, वादों की। ठीक है, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद, यथार्थवाद, आदर्शवाद। अब हम बात कर लेते हैं महात्मा गांधी जी से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स की। महात्मा गांधी जी का पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। जन्म इनका 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। कहाँ हुआ था? पोरबंदर में हुआ था। इनकी पत्नी का नाम कस्तूरबा था। इनकी मृत्यु 30 जनवरी 1948 को हुई थी। चलिए आप देखिए, गांधी जी चरित्र निर्माण, सहयोग, एकता, सादगी, उच्च विचार, सत्य, प्रेम और राष्ट्रीय उत्थान पर निरंतर बल देते थे। कहते थे कि चरित्र निर्माण हो, सहयोग की भावना हो, एकता हो, सादगी हो, सत्य हो, प्रेम हो, इन सब चीजों पर बल देते थे। उनके दर्शन के चार स्तंभ थे। कितने? चार। कौन कौन? सत्य, अहिंसा, निर्भयता और सत्याग्रह। गांधी जी के शिक्षा दर्शन के कितने स्तंभ थे? चार। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। गांधी जी का शिक्षा दर्शन देखिए। इनके अनुसार ये कहते थे कि बच्चों की जो शिक्षा दी जाए उसका माध्यम मातृभाषा होना चाहिए, जिस भाषा में बच्चा सीख सकता है, क्योंकि मातृभाषा जिस भाषा में जो उसकी लैंग्वेज है बच्चे की, बच्चे को उसी भाषा में सिखाओ, वह उस भाषा में जल्दी और बेहतर सीख पाएगा। सम-, संपूर्ण देश में 7 से 14 वर्ष तक के बालकों की शिक्षा निःशुल्क और अनिवार्य होनी चाहिए, ऐसा मानना था गांधी जी का। वो कहते थे कि संपूर्ण देश में क्या हो, 7 से जो 14 साल के बच्चे हैं उनकी शिक्षा निःशुल्क हो और अनिवार्य भी होनी चाहिए।
नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं गांधी जी से रिलेटेड। शिक्षा को बालक के शरीर, हृदय, मस्तिष्क और आत्मा का सामंजस्यपूर्ण विकास विकास करना चाहिए। शिक्षा ऐसी हो कि बालक के हृदय का भी विकास हो, उसके शरीर का भी विकास हो, मस्तिष्क का विकास हो, आत्मा का, यानी कि बालक का सर्वांगीण विकास करने वाली शिक्षा होनी चाहिए। कैसी शिक्षा? बालक के, बालक की सर्वांगीण विकास कर सके। शिक्षा को बेरोजगारी के विरुद्ध एक बीमा होना चाहिए। ये लाइन किसने कही है? ये लाइन गांधी जी ने कही है कि शिक्षा को बेरोजगारी के विरुद्ध एक बीमा होना चाहिए। गांधी जी का तात्पर्य था कि प्रत्येक बालक कमाते हुए कुछ सीखे और सीखते हुए कमाए। ये लाइन किसने कही है कि प्रत्येक बालक कमाते हुए कुछ सीखे। अगर वो कमाई कर रहा है, कमा रहा है तो उसके साथ सीखे, और अगर वो कुछ सीख रहा है तो वो कमाए भी, ताकि उसकी आर्थिक स्थिति अच्छी रहे। ठीक है, ये लाइन किसने कही है? गांधी जी ने कही है। नेक्स्ट वन और लास्ट वन, गांधी जी शिक्षक को छात्र का मित्र, छात्रों का मित्र, पथ प्रदर्शक और सहायक मानते हैं। किसको? शिक्षक को क्या कहते हैं कि ये छात्रों के मित्र हैं, पथ प्रदर्शक हैं और सहायक हैं। डियर फ्रेंड, क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइए। और बाकी जो आपके बचे रविन्द्रनाथ टैगोर, गिज्जू भाई, स्वामी विवेकानंद, कृष्णमूर्ति, Plato, Rousseau, Paulo Freire, John Dewey, इनको Objective टाइप में नेक्स्ट क्लास में हम करा देंगे। ठीक है, तो I hope class पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों तक कॉलेज ग्रुप में जरूर शेयर कर दीजिए। कल पेपर है आपका और मेरे चैनल पर एकदम एक्टिव रहिए, मैं और ढेर सारे Objective टाइप क्वेश्चन अब आप लेने लेकर के आ रहा हूँ जल्दी। ठीक है।